और अब टीके पर अशुभ सियासत का विश्लेषण सुनिए। दुनिया से कई, दुनिया के कई देश भारत की वैक्सीन चाहते हैं। यह हमारे लिए गर्व की बात है, मान सम्मान की बात है। विपक्ष अपनी वैक्सीन पर सवाल उठा रहा है, अपने देश की वैक्सीन पर सवाल उठा रहा है। इस वक्त देश को का एकजुट रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये वैक्सीन हर घर तक पहुंचे, हर व्यक्ति तक पहुंचे, ये सबसे ज्यादा आवश्यक है। जिस राज्य, जिस पार्टी की जिस राज्य में सरकार है उसको उतनी वहां मदद करनी चाहिए। सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक मुकम्मल प्लान तैयार किया है जिसकी अनाउंसमेंट खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने करी। वो खुद हर चीज को ऑब्जर्व कर रहे हैं। वैक्सीन पर भ्रम फैला तो नुकसान देश का ही होगा और किसी का नहीं। सियासत के ढेरों मुद्दे मिलेंगे, वैक्सीन को बख्श देना चाहिए। वैक्सीन पर भ्रम फैलाकर सियासी फायदा होगा क्या? अगर वैक्सीन को नरेंद्र मोदी की वैक्सीन कहा जाएगा, अगर वैक्सीन को कहा जाएगा कि ये जो वैक्सीन है ये इसको इसको लग, इसको रोका जाएगा, इसके खिलाफ प्रदर्शन किए जाएंगे, तो इससे क्या वोट ज्यादा मिल जाएंगे? मुझे लगता है कि जनता बड़ी समझदार है, ऐसा नहीं होता है। मेरे साथ बात करने के लिए आज की इस चर्चा में जाने माने सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील और भारतीय जनता पार्टी के नेता प्रवक्ता गौरव भाटिया जी हैं। मेरे साथ इस चर्चा में संगीत रागी हैं जो कि राजनीतिक विश्लेषक भी हैं और संघ के जानकार भी हैं। मेरे साथ सलमान निजामी साहब हैं जो कांग्रेस के नेता भी हैं और साथ ही साथ राजनीतिक विश्लेषक भी हैं। मेरे साथ सुमैया राणा भी हैं, नेता समाजवादी पार्टी की, राजनीतिक विश्लेषक हैं तौसीफ खान जो कि टीएमसी की पार्टी के हैं और डॉक्टर हैं। मेरे साथ इस चर्चा में डॉक्टर कौशल कांत मिश्रा, आपका भी अभिनंदन है। कौशल कांत मिश्रा जी, मैं शुरुआत आपसे करता हूं। यह टीका शुभ है लेकिन सियासत बड़ी अशुभ है। आप मुझे बताइए, वैज्ञानिकों ने, डॉक्टरों ने अथक प्रयासों के साथ इसको तैयार किया है, लेकिन बंगाल में आज इस टीके की गाड़ी के सामने ऐसा प्रदर्शन किया गया जो तस्वीरें बयां करती है। क्यों?
अमीश जी देखिए, ये जो कुछ भी कोई भी सरकार, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या कोई भी पॉलिटिकल नुमाइंदा या कोई भी रिलीजन कुछ भी ऐसा कर रहा है जिससे वैक्सीनेशन के रास्ते में कोई रोड़ा अटक रहा है, तो वो सिर्फ अपने पर्सनल फ़ायदे के लिए कर रहा है। वो देश की जनता और बहुत सारे जो हेल्थ केयर वर्कर जिन्होंने अपनी जान गंवाई है, बहुत सारे ओल्ड एज के पेशेंट जिनकी जान जा चुकी है, उनकी फैमिली से जाके पूछिए, ये उनके उनकी जो प्रॉब्लम है उसमें एक बहुत बड़ा रोड़ा बन के सामने आ रहे हैं। ये जो भी कर रहे हैं ये बिल्कुल गलत कर रहे हैं, ये किसी तरह से एक्सेप्टेबल नहीं है। अगर कोई भी आदमी जो वोट देने जाएगा, जो इस रास्ते में, जो कोविड के प्रिवेंशन के रास्ते में आ रहा है, ये समझ लीजिए उसकी अगली बार सरकार नहीं आनी है, ये मान के चले। क्यों क्यों ये बात मैं इसलिए बोल रहा हूं क्यों क्योंकि ये जो लोग ऐसा कर रहे हैं ये केवल एक ही भाषा समझते हैं जो वोट की भाषा है। तो ये पक्का समझ लीजिए कि किसी के घर में अगर कोरोना से डेथ हो रही है तो उस पूरे मोहल्ले का वोट आपके पास नहीं आने वाला।
तो पॉलिटिक्स से ऊपर उठिए, देश के जनता के लिए सोचिए, जिसके जनप्रतिनिधि आप बने हुए हैं।
बिल्कुल सच बात है, तभी मैंने मैंने इसकी शुरुआत तभी मैंने इसकी शुरुआत आपसे करी डॉक्टर साहब, तभी मैंने आपको इस शुरुआत का एक मिनट दिया। मुझे लगा नेताओं से पहले आपके पास आना चाहिए। और अब मैं टीएमसी के सिंपथाइजर के पास चलता हूं, तौसीफ खान के पास। तौसीफ खान, वैक्सीन के आगे अड़ंगा लगाकर क्या हासिल कर लेंगे आप?
देखिए, जब मीटिंग हुआ है, प्रधानमंत्री ने मीटिंग किया है चीफ मिनिस्टर के साथ में, तो ममता बनर्जी ने कुछ सवाल उठाए थे कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट है या नहीं, और ये फर्स्ट फेज़ के बाद में फिर क्या स्टेट को परचेज़ करना पड़ेगा या नहीं। और साथ ही साथ ममता बनर्जी ने ये बताया है, बंगाल के चीफ मिनिस्टर ने।